नमस्कार दोस्तों, आप सभी का ExamCore आईएएस में स्वागत है। दोस्तों, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा कंडक्ट कराया जाने वाला समीक्षा अधिकारी या सहायक समीक्षा अधिकारी का जो एग्ज़ाम होता है, जिसका टेंटेटिव डेट अभी 11 फरवरी को मतलब रखा गया है, यानी 11 फरवरी को जिसका एग्ज़ाम होने वाला है, उसके कुछ बेसिक बातों को आज हम लोग यहाँ पर जानेंगे। और उन बेसिक बातों के साथ साथ हम लोग उसके एग्ज़ाम जो पैटर्न है उसको कितने फेज़ों में उस एग्ज़ाम को कंडक्ट कराया जाता है उसके बारे में जानेंगे। फिर हम लोग उसके सिलेबस को देखेंगे और सबसे अंत में हम लोग उसके लास्ट ईयर जो 2021 में उसका एग्ज़ाम हुआ था उसके मेंस के कट ऑफ को देखेंगे। उससे हमें एक ब्रीफ आइडिया लग जाएगा कि इसकी कट ऑफ कितनी जाती है और हमें किस तरीके से इसकी तैयारी करनी चाहिए। तो दोस्तों, सबसे पहले हम लोग शुरू करते हैं कि इसको इसके लिए कौन-कौन से लोग एलिजिबल हैं। जैसा कि मैंने आपको पहले बता दिया, अगर एग्ज़ाम डेट आ गई है तो इसके फॉर्म जो है वो ऑलरेडी भरे जा चुके हैं और इसमें जो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है वो 411 है, जिसमें 411 में 300 जो 34 पोस्ट है वो रिव्यू ऑफिसर यानी समीक्षा अधिकारी की पोस्ट है और जो 77 पोस्ट है वो एआरओ यानी सहायक समीक्षा अधिकारी की पोस्ट है। तो दोस्तों, अगर हम इनके बेसिक एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो ये एग्ज़ाम आपसे सिंपली ग्रेजुएट की ग्रेजुएशन की डिमांड करता है, यानी आप किसी भी स्ट्रीम में अगर ग्रेजुएट हैं तो आप इस एग्ज़ाम को भरने के लिए एलिजिबल हैं। और दूसरा पॉइंट ये है दोस्तों, इसमें जो एज बाउंडेशन है वो मिनिमम 21 साल से लेके मैक्सिमम 40 साल तक की है जनरल कैंडिडेट के लिए, यानी अनरिजर्व कैटेगरी के लिए जो है 21 से 40 साल के लिए इसकी एज लिमिटेशन रखी गई है। और अगर आप उत्तर प्रदेश के किसी भी कैटेगरी यानी आ, किसी भी अन्य कास्ट से बिलोंग करते हैं, कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, तो आपके लिए कुछ रिलैक्सेशन दिया गया है। वो रिलैक्सेशन है मिनिमम 21 साल से लेके 45 साल आ, मतलब ईयर्स तक के लिए। ओबीसी से, एससी या एसटी से अगर आप बिलोंग करते हैं तो आपके लिए 21 से 45 साल तक की एज सीमा है। और अगर आप पीएच कैंडिडेट जिसे विकलांग यानी हैंडीकैप्ड कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपके लिए जो एज सीमा है वो एज रिलैक्सेशन है वो 21 से 55 साल तक के लिए है। और दोस्तों, इसमें एक ओ लेवल की डिमांड करता है। अगर आप ए आर ओ पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपके पास ओ लेवल की एक कंप्यूटर से संबंधित सर्टिफिकेट होता है होता है उसकी डिमांड करता है। अगर आप समीक्षा अधिकारी रिव्यू ऑफिसर के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं तो आपके लिए ये लेवल की यानी ओ लेवल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आपको यहाँ पे क्लियर हो जाना है कि अगर आप समीक्षा अधिकारी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको ओ लेवल की ज़रूरत नहीं है। अगर आप सहायक समीक्षा अधिकारी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको ओ लेवल होना ज़रूरी है।
दोस्तों, अगर हम लोग बात करें इसके एग्ज़ाम पैटर्न की, यानी ये कितने फ़ेज़ में एग्ज़ाम कराया जाता है, तो ये यहाँ पर इस एग्ज़ाम में प्रीलिम्स होता है और मेंस होता है। इसमें दोस्तों इंटरव्यू नहीं होता, आप लोग यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, इसमें इंटरव्यू नहीं होता। प्रीलिम्स होता है और मेंस होता है, यानी दो फेज़ में इसके एग्ज़ाम को कंडक्ट कराया जाता है। जो प्रीलिम्स का फेज़ होता है ये सिर्फ क्वालिफाइंग होता है और ये 200 मार्क्स का होता है। इसमें दो पेपर होते हैं और दोनों पेपर ऑब्जेक्टिव टाइप के होते हैं। जो पहला पेपर होता है दोस्तों वो जनरल स्टडीज़ यानी सामान्य अध्ययन का पेपर होता है, जिसमें 140 सवाल आते हैं और 140 अंक के होता है। जो पेपर टू होता है वो सामान्य हिंदी का पेपर होता है। इसमें छः टॉपिक मेंशन किया गया है, उसको मैं Syllabus में भी आगे देखूंगा तो उसमें मैं आपको बताऊंगा वो छः टॉपिक कौन-कौन से हैं। तो सामान्य हिंदी का जो पेपर होगा दोस्तों वो 60 सवाल इसमें आएंगे और ये भी 60 अंक का होगा, यानी हर एक सवाल दोनों पेपर में हर एक सवाल जो है वो एक एक नंबर का होगा। और दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि इसमें वन थर्ड की नेगेटिव मार्किंग है। अगर ये आपको ध्यान देना है कि इसमें नेगेटिव मार्किंग है और कितनी है, वन थर्ड है। तो आपका टोटल जो इसमें होगा 200 क्वेश्चन आएंगे प्रीलिम्स में और 200 मार्क्स का पेपर होगा, वन थर्ड आपकी नेगेटिव हो गई और ये सारा जो फेज़ होगा ये ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा। अब जो भी बच्चे इस ये क्योंकि ये क्वालिफाइंग है तो जो भी बच्चे इसको जो भी कट ऑफ बनेगी इसको अगर क्वालिफाई करते हैं तो उसमें उन्हें मेंस में बैठने के यानी मेंस में अपीयर होने के लिए एलिजिबल हो जाएंगे वो, जो कि सारा मेरिट यहीं से बनना है। सारा गेम जो भी है आपको जो भी सीट या रैंक अलॉट होगी वो मेंस के मार्क्स के बेसिस पे होगी। प्रीलिम्स सिर्फ क्वालिफाइंग है, तो मेंस में आपको सबसे ज़्यादा मेहनत करना है और जो भी मार्क्स आप गेन करोगे उसी के बेस पे आपको रैंक अलॉट होगा। तो जो मेंस का पेपर फेज़ होगा वो मेंस के फेज़ में तीन पेपर होंगे दोस्तों। जो पहला फेज़ पेपर होगा वो सामान्य अध्ययन का होगा यानी जनरल स्टडीज़ का होगा। ये प्रीलिम्स की तरह ही ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा और इसमें 120 सवाल पूछे जाएंगे और हर एक सवाल एक नंबर का होगा, यानी 120 सवाल होंगे तो 120 अंक हो गया। जो पेपर टू होगा वो सामान्य हिंदी और आलेखन से संबंधित होगा। ये बेसिकली दो खंड में डिवाइड किया गया है। जो पहला खंड होगा वो आलेखन से संबंधित होगा। अगर आप लोग यूपीपीसीएस का जो हिंदी का पहला पेपर मेंस में होता है, अगर उसके बारे में थोड़ा बहुत आपको जानकारी है तो ये मोर और लेस लगभग वैसा ही पेपर होगा। और इसमें जो खंड बी होगा यानी खंड जो ख होगा उस वो सामान्य हिंदी का ही होगा। जैसा प्रीलिम्स में आप पेपर टू देंगे सामान्य हिंदी का, जैसा मैंने पहले आपको बताया, सेम उसी तरीके का होगा। बस प्रीलिम्स में एक पर्यायवाची का टॉपिक जो है वो एक्स्ट्रा है, वो यहाँ पे नहीं होगा। इसमें पांच टॉपिक होंगे और ये पांच टॉपिक से आ, हर एक टॉपिक से पाँच पाँच सवाल होगा और हर एक सवाल दो नंबर का होगा। तो साठ मार्क्स का सामान्य हिंदी का जो खंड ख होगा उससे संबंधित होगा और आलेखन से संबंधित सौ मार्क्स का होगा। तो दोनों मिला लिया जाए तो 160 मार्क्स का होगा। और जो पेपर तीन होगा दोस्तों वो हिंदी निबंध से संबंधित होगा।
जिसमें तीन निबंध आपको लिखने होंगे और जिनकी हर एक निबंध की जो शब्द सीमा होगी वो 600 अंकों की होगी और हर एक निबंध आपको 40 मार्क्स कैरी करेगा, यानी 40 मार्क्स का हर एक निबंध होगा और 600 अंक शब्द आपको मैक्सिमम लिखने होंगे और तीन खंड होंगे तो तीनों खंडों में से एक एक टॉपिक में भी आपको दिखाऊंगा। उन टॉपिक में से हर एक टॉपिक से कोई भी सेलेक्ट करके आप एक एक निबंध लिखेंगे और उसके बेस पे आपका ये एग्ज़ाम जो मेंस होगा वो टोटल आप देखेंगे तो 120 का पहला पेपर हो गया, 120 का तीसरा पेपर होगा, दोनों दो मिला के 240 हो गए और 160 का पेपर दो होगा। तो ये 400 मार्क्स का होगा दोस्तों। और मैंने पहले ही आपको बता दिया कि इसमें इंटरव्यू नहीं होने वाला है, तो मेंस के मार्क्स के बेसिस पे ही आपकी मेरिट बनेगी। तो अभी तक दोस्तों हम लोग ये जाने कि एग्ज़ाम पैटर्न जो होगा वो दो फेज़ में होगा, प्रीलिम्स और मेंस होगा। प्रीलिम्स में दो पेपर होंगे, मेंस में तीन पेपर होगा। मैंने आपको इसमें डिटेल में बता दिया। अब हम लोग आप Syllabus के बारे में बात कर लेते हैं कि समीक्षा अधिकारी का आखिर Syllabus क्या है। तो जो दोस्तों प्रारंभिक परीक्षा का Syllabus है, ये आपके सामने यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रहा होगा कि Syllabus, और ये प्रारंभिक परीक्षा के बारे में, जो प्रारंभिक परीक्षा है उसके Syllabus के बारे में अगर हम लोग देखें तो जो पहला पेपर होगा सामान्य अध्ययन का यानी ऑब्जेक्टिव टाइप का, ये दो घंटे का पेपर होगा और इसमें 140 सवाल आएंगे। दो घंटा दिया हुआ है, 140 सवाल आएगा और पूर्णांक जो होगा 140 का होगा। इसमें दोस्तों एकदम पीसीएस के ही लेवल का सवाल आएगा और इसमें बस एक थोड़ा सा ऐड कर दिए हैं कि इसी में आ, मतलब रीजनिंग और मैथ से संबंधित कुछ सवाल आ जाएंगे, लगभग अराउंड फिफ्टीन यानी पंद्रह पंद्रह सोलह सवाल के आसपास यहाँ पे मैथ और रीजनिंग से होंगे। बाकी सब लगभग जो भी पोर्शन है वो जो पीसीएस का पेपर होता है उसी उसी से मोर और लेस रिलेटेड जो क्वेश्चंस के लेवल होंगे लगभग वैसे ही होंगे। तो इसमें कुछ टॉपिक्स मेंशन कर दिया गया है दोस्तों, जो कि पीसीएस में पूछता है, यहाँ भी पूछता है। तो आपको एक साथ पढ़ाई करनी होगी, तो इसी के साथ साथ तैयारी करेंगे आप तो आपका पीसीएस भी आसानी से प्रीलिम्स निकल सकता है। तो जो पहला टॉपिक है दोस्तों, इसमें जनरल साइंस से सवाल पूछेगा, फिर इतिहास से पूछेगा, उसी के साथ साथ आपका इंडियन नेशनल मूवमेंट यानी भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से पूछेगा, फिर पॉलिटी से, इकॉनमी से आ जाएगा, फिर एग्रीकल्चर से संबंधित पूछेगा, फिर सेंसस से हो गया, फिर इन्वायरमेंट हो गया और अर्बनाइजेशन से संबंधित पूछेगा, जो कि इंडियन कॉन्टेक्स्ट में पूछेगा, भारतीय परिप्रेक्ष्य में, ये वर्ल्ड के बारे में नहीं, सिर्फ इंडिया के बारे में आपको जानना है। फिर विश्व भूगोल यानी वर्ल्ड ज्योग्राफी और इंडियन ज्योग्राफी पूछेगा और करंट अफेयर्स का मेजर पोर्शन यहाँ पे रोल प्ले करेगा, तो करंट अफेयर्स के सवाल काफ़ी रहेंगे। इसके बाद ये जो मैंने आपको हाईलाइट कर दिया है, ये सामान्य बौद्धिक क्षमता, ये रीजनिंग और मैथ से संबंधित यहाँ पे लगभग चौदह पंद्रह या सवाल के आसपास रहेंगे। और यहाँ पे उत्तर प्रदेश से संबंधित काफ़ी सवाल होंगे, जो यूपी स्पेशल के रूप में हम लोग जानते हैं, तो यूपी स्पेशल का यहाँ पे मेजर रोल रहेगा। तो आपको साइंस, पॉलिटी, हिस्ट्री, environment, geography, current affairs और रीजनिंग और मैथ, ये कुछ मेजर सेक्शन है जहाँ से आपको सवाल काफ़ी मात्रा में देखने को मिलेगा। और जो इसका दूसरा पेपर होगा दोस्तों वो वो सामान्य हिंदी का होगा, यानी व्याकरण से संबंधित मोस्टली होगा। और उसमें छः टॉपिक इसने मेंशन कर रखे हैं, आपको इसी इसी छः टॉपिक से दस दस सवाल आएंगे। तो जो पहला और ये जो पेपर होगा दोस्तों वो एक घंटे का होगा और ये साठ प्रश्न होंगे और साठ मार्क्स का होगा। तो इसके बेस पे आप समझ सकते हैं कि हर एक जो आ, सवाल होगा एक एक मार्क्स का होगा। तो जो छह टॉपिक इसमें मेंशन किया गया है दोस्तों उसमें पहला टॉपिक है विलोम, दूसरा है वाक्य एवं वर्तन वर्तनी शुद्धि, तीसरा है अनेक शब्दों के एक शब्द, चौथा टॉपिक है तत्सम एवं तद्भव शब्द, पांचवा है विशेष एवं विशेषण और छठवां है पर्याय पर्यायवाची शब्द। जो यहाँ पे प्रीलिम्स का ये सिलेबस है दोस्तों, यही मेंस में नहीं होगा, बाकी ये जो पांच टॉपिक है ये आपको मेंस में भी देखने को मिलेंगे। तो ये दोस्तों प्रीलिम्स की हो गई बात। अब हम लोग मेंस के थोड़े सिलेबस देख लेते हैं। जो मुख्य परीक्षा का पाठ्यक्रम है वो पहला मैंने आपको पहले ही बता दिया कि पहला जो पेपर होगा सामान्य अध्ययन का होगा, इसमें दो घंटे का आपको समय दिया जाएगा, 120 प्रश्न पूछा जाएगा और 120 पूर्णांक होगा। ये ऑब्जेक्टिव टाइप का ही होगा, जैसे कि आपको प्रीलिम्स में देने को मिलेगा सेम उसी तरीके से यहाँ पे भी आपको देने के देने के लिए मतलब आपको देना पड़ेगा। जो दूसरा पेपर होगा दोस्तों वो सामान्य हिंदी एवं आलेखन का होगा। इसमें मैंने आपको बताया कि खंड एक और खंड बी, यानी ये दो खंड में सवाल यहाँ पे आएंगे। जो पहला खंड होगा वो डिस्क्रिप्टिव टाइप का होगा, यानी आपको वहाँ पे लिखना पड़ेगा जाके। ये ढाई घंटे का पेपर होगा और इस ये पूर्णांक इसका सौ मार्क्स का होगा। तो जो इसमें पांच टॉपिक मेंशन किया गया है, जो पहला पहला टॉपिक है वो दिए गए गद्यांश का शीर्षक, सारांश एवं तीन रेखांकित रेखांकित अंशों की व्याख्या करनी होगी। हर एक के लिए आपको यहाँ पे तीन मार्क्स, छः मार्क्स और बारह मार्क्स का अकॉर्डिंग जो जो दिया है, शीर्षक के लिए तीन मार्क्स, सारांश के लिए छः मार्क्स और जो रेखांकित अंशों की व्याख्या करनी है उसके लिए बारह मार्क्स यहाँ पे निर्धारित है पहले से। तो पहला जो होगा वो इक्कीस मार्क्स का होगा। दूसरा है दोस्तों सरकारी पत्र का सारणी रूप यानी टेबुलर फॉर्म में सार लेखन करने के लिए होगा, जो कि पंद्रह मार्क्स का होगा। तीसरा है जो पत्राचार, पत्राचार यानी पत्र लिखना होगा। एक इसका फ्रेमवर्क होता है, उसी उसी के अकॉर्डिंग आपको लिखना होता है वहाँ पे। इसके लिए चौबीस मार्क्स निर्धारित किए गए हैं। चौथा जो टॉपिक है दोस्तों वो पारिभाषिक शब्दावली के रूप में होगा, जिसमें तीन टॉपिक दे रखे हैं। अंग्रेजी से हिंदी में अनुवाद करना होगा, पांच शब्द हैं, दस मार्क्स इसके हो जाएंगे। दूसरा है जो हिंदी से अंग्रेजी के लिए होगा, इसके लिए भी पांच शब्द निर्धारित किए गए हैं, इसके भी दस मार्क्स हैं। तीसरा दोस्तों मुहावरे एवं लोकोक्तियाँ हैं, जिसकी जिसमें पांच क्वेश्चन होंगे, उसके लिए दस मार्क्स हर एक के लिए दो अंक निर्धारित किए गए हैं। और सबसे लास्ट में दोस्तों इसका पांचवा जो टॉपिक है कंप्यूटर ज्ञान से संबंधित है, ये भी दस मार्क्स का होगा। अगर आप इन सभी को टोटल करेंगे तो आपको पूर्णांक जो हो जाएगा वो सौ मार्क्स का हो जाएगा। खंड ख की बात हुई है दोस्तों अभी।
अब हम लोग दूसरे खंड की बात करते हैं जो कि ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा। जैसे प्रीलिम्स में हुआ था सेम उसी तरीके से यहाँ पर भी होगा। और इसमें पाँच टॉपिक मेंशन किया गया। मैंने पहले ही आपको बताया कि इसमें पर्यायवाची यहाँ से रिमूव कर दिया गया है। पर्यायवाची आपको सिर्फ प्रीलिम्स तक ही आएगा, बाकी सेम वही पाँचों टॉपिक होंगे। विलोम, वाक्य वर्तनी, वाक्य एवं वर्तनी शुद्धि, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, तद्भव तत्सम और विशेष एवं विशेषण। इसमें हर एक सवाल आ, मतलब छः सवाल होंगे, हर एक सवाल दो दो मार्क्स का होगा, तो इसका टोटल पूर्णांक हो जाएगा आपका साठ और इसके लिए आधा घंटा आपको टाइम अलॉट किया जाएगा। तो आधा घंटा ये हो गया दोस्तों, ढाई घंटा ये हो गया, यानी जो पेपर दो होगा वो तीन घंटे का होगा, पेपर एक जो होगा वो दो घंटे का होगा। ठीक उसी प्रकार से पेपर तीन जो मेंस में पूछेगा हिंदी निबंध से संबंधित है, ये भी तीन घंटे का होगा और ये एक सौ बीस इसका पूर्णांक है। इसमें दोस्तों तीन खंड दे रखा है, हर एक खंड में तीन तीन सेक्शन टॉपिक दे रखे हैं। जैसे खंड एक में अगर आप देखोगे तो साहित्य एवं संस्कृति हो गया, सामाजिक क्षेत्र हो गया, राजनीतिक क्षेत्र हो गया। इन तीनों में से आपको किसी एक ही टॉपिक पे एक निबंध लिखना है जिसकी शब्द सीमा होगी 600 शब्दों की और एक निबंध के लिए आपको 40 मार्क्स अलॉट किया गया है। ठीक उसी प्रकार से खंड दो में देखा जाए तो तीन टॉपिक दे दिए गया है, विज्ञान, पर्यावरण एवं प्रौद्योगिकी, दूसरा है आर्थिक क्षेत्र, तीसरा है कृषि एवं व्यापार। इन तीनों से मिला करके किसी एक टॉपिक पे आपको निबंध लिखना है। ठीक उसी प्रकार से यहाँ भी 600 शब्दों की सीमा है और ये भी 40 अंक का होगा। जो तीसरा खंड है दोस्तों वो राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम से संबंधित है और डिजास्टर मैनेजमेंट से संबंधित है और राष्ट्रीय विकास योजनाओं से संबंधित है। इन तीनों में से किसी एक टॉपिक पे आपको 600 शब्दों की यहाँ पे भी लिखना होगा और इसके लिए भी आपको 40 मार्क्स निर्धारित किए गए हैं। तो दोस्तों जो पेपर मेंस का होने वाला है उसके लिए आपको पहला जो पेपर है यहाँ पे 120 मार्क्स का हो गया, जो दूसरा है 160 जिसमें दो खंड थे, एक 100 मार्क्स का था और सामान्य जो व्याकरण से संबंधित था वो 60 मार्क्स का, तो ये हो गया 160 मार्क्स का। जो तीसरा पेपर होने वाला है निबंध से संबंधित वो 120 मार्क्स का होने वाला है। तो इस प्रकार टोटल आपकी मेरिट जो बनेगी वो 400 मार्क्स के बेसिस पे बनेगी। तो ये हो गया कुछ ब्रीफ आइडिया, इसके बेस पे आपको ये थोड़ा बहुत समझ में आएगा कि आ, आ, जो समीक्षा अधिकारी का जो एग्ज़ाम होता है वो किस प्रकार से होता है। तो अभी तक हम लोग क्या क्या जाने हैं दोस्तों, हम लोग अभी तक ये जाने हैं कि इसके लिए सिंपली आपको ग्रेजुएट होना है, कुछ एज रिलैक्सेशन आपको अगर मिलेगा, अगर आपका जो सर्टिफिकेट अगर यहाँ पे बना हुआ है, अगर आपकी डोमिसाइल यूपी से है, बाहर वालों के लिए रिलैक्सेशन नहीं मिलने वाला है। और अगर आप एआरओ के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आपको ओ लेवल सर्टिफिकेट चाहिए। एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में हम लोग जाने हैं कि दो फेज़ में होने वाला है, प्रीलिम्स और मेंस के बारे में, और इसमें इंटरव्यू नहीं है, इसमें निगेटिव मार्किंग होनी है प्रीलिम्स में। और जो सिलेबस है मैंने आपको बता दिया कि जो प्रीलिम्स में सामान्य अध्ययन का क्या क्या मेजर जो पोर्शन आने वाला है वो मैंने आपको बात कर लिया।
और जो दूसरा है सामान्य हिंदी से संबंधित जो ऑब्जेक्टिव आने वाला है उसमें छः टॉपिक दे रखा है, उसके बारे में हम लोग बात कर लिए हैं। यहाँ पे मेंस के बारे में बात कर लेते हैं कि मेंस में तीन पेपर होने वाले हैं, सामान्य अध्ययन का, सामान्य हिंदी एवं आलेखन और हिंदी निबंध के लिए, और इन तीनों के लिए अलग अलग पेपर होने वाले हैं। और जो पहला पेपर 120 मार्क्स का, दूसरा 160, तीसरा 120 मार्क्स का होने, टोटल आपकी जो मेरिट बनेगी वो 400 मार्क्स के बेसिस पे बनेगी। तो दोस्तों यहाँ पे जो सबसे लेटेस्ट एग्ज़ाम हुआ था समीक्षा अधिकारी का जो 2021 में हुआ था, जिसकी अभी कट ऑफ जो है वो अगस्त 2023 में रिलीज़ हुआ है। उसमें जो सबसे ज़्यादा डिमांड में रहता है समीक्षा अधिकारी उत्तर प्रदेश सचिवालय का, उसका दोस्तों यहाँ पे जो कट ऑफ है उसको हम लोग यहाँ पे देखते हैं। जो अनारक्षित जो यानी अनरिजर्व कैटेगरी से संबंधित है, यानी जनरल जो हैं उनकी जो मेरिट गई थी, जो मैक्सिमम गई थी वो दो सौ बहत्तर यानी टू सेवेंटी टू गई थी, जो मिनिमम थी वो टू फिफ्टी एट, ये जनरल कैटेगरी की थी। ई डब्ल्यू एस की थी दो सौ छप्पन से दो सौ बावन। अनुसूचित जाति यानी एस सी कैटेगरी के लिए दो सौ चौवन से दो सौ अड़तीस कट ऑफ गई थी। अन्य पिछड़ा वर्ग यानी ओबीसी से संबंधित जो बच्चे थे या स्टूडेंट थे उनकी जो कट ऑफ गई थी वो दो सौ अट्ठावन से लेकर दो सौ उनचास तक गई थी। डी एफ एफ से दो सौ बयालीस से कट ऑफ गई थी। जो हैंडीकैप्ड थे, हैंडीकैप्ड लोगों के लिए जो आँख से संबंधित थे उनके लिए जैसे कि दो सौ छत्तीस गई थी। पी डब्ल्यू ए आपको उसी अकॉर्डिंग देख लेना है। ये भूतपूर्व सैनिक जो थे उनके लिए दो सौ सैंतालीस से दो सौ उनतालीस तक गया हुआ था। जो फीमेल्स कैंडिडेट थी उनके लिए दो सौ तिरसठ, टू सिक्सटी थ्री से टू फोर्टी थ्री गया हुआ था। बाकी और दोस्तों जो यहाँ पे है समीक्षा अधिकारी हिंदी उत्तर प्रदेश सचिवालय, इसके लिए आप देख लीजिएगा। समीक्षा अधिकारी उर्दू उत्तर प्रदेश सचिवालय, इसके लिए अलग से कट ऑफ बनी है, क्योंकि हर एक पोस्ट के लिए कुछ ऐसी पोस्ट आपको आएंगी जहाँ पे ग्रेजुएशन के साथ साथ कुछ स्पेशल, जैसे उर्दू वाला हर कोई कोई तो एलिजिबल होगा नहीं, हिंदी के लिए भी हर कोई एलिजिबल नहीं होगा। जिनका ग्रेजुएशन में कोई एक सब्जेक्ट इसमें रहा होगा वो लोग इसके लिए एलिजिबल होंगे। और ज़्यादातर सिटी समीक्षा अधिकारी की जो होती हैं वो ओपन होती हैं, उसके लिए कोई भी सिंपली ग्रेजुएशन ग्रेजुएशन चाहिए। बाकी कुछ ऐसी पोस्ट आ जाती हैं, बहुत ज़्यादा तो नहीं आती, बहुत थोड़ी ही आती हैं, लेकिन उनके लिए कुछ स्पेशल सब्जेक्ट यहाँ पे मेंशन होगा, उसके अकॉर्डिंग आपको एलिजिबिलिटी वहाँ पे मिलेगी। इसके बाद दोस्तों जो सबसे ज़्यादा जिसकी डिमांड होती है उत्तर प्रदेश सचिवालय की होती है, उसकी हम लोग कट ऑफ देख लिए। इसके बाद आता है समीक्षा अधिकारी लोक सेवा आयोग उत्तर प्रदेश, जिसकी अगर आपको आप अगर इसमें सेलेक्ट हो जाते हैं तो आप जो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग है वहाँ पे आपकी पोस्टिंग होगी, जो कि इलाहाबाद यानी प्रयागराज में है। तो जो लोक सेवा आयोग में समीक्षा अधिकारी का कट ऑफ गया था दोस्तों, उसका जो अनारक्षित यानी जनरल कैटेगरी से थे उनके कट ऑफ गई थी, जो अपर थी वो दो सौ छप्पन से दो सौ पचपन गई थी। अब दो सौ छप्पन क्यों इसकी अधिकतम गई थी, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे जो कट ऑफ बना हुआ है ये दो सौ अट्ठावन आया हुआ है किसका, समीक्षा अधिकारी सचिवालय। तो इसके नीचे जो लोग प्रेफरेंस डाले होंगे अपना सेकंड उसके बेस पे यहाँ पे मिला होगा उन्हें। ई डब्ल्यू एस का दो सौ बावन से दो सौ पचास गया था, एस सी का दो सौ सैंतीस से दो सौ चौंतीस, ओबीसी का यहाँ पे मेंशन नहीं किया गया है। अब या तो सीट नहीं रही होगी या तो अब जो भी है उसी कट ऑफ में गया होगा। दिव्यांग यानी हैंडीकैप्ड का 225 गया है, भूतपूर्व सैनिक का दो सौ सैंतीस गया है और यहाँ पे महिलाओं का जो है यानी गर्ल्स का जो है दो सौ इक्यावन से दो सौ सैंतालीस गया है। ठीक इसी प्रकार से जो तीसरा डिमांड होती है सबसे ज़्यादा वो है आपकी समीक्षा अधिकारी उत्तर प्रदेश राजस्व परिषद में। इसकी भी कट ऑफ लगभग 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 वही गई है। अनारक्षित के 258 से 257, ईडब्ल्यूएस का दो सौ बावन, एस सी का 236 से 235, अनुसूचित जनजाति यानी एस टी का 231 गया हुआ है, अन्य ओबीसी का दो सौ उनचास गया हुआ है। यहाँ पे महिला का, महिलाओं का जो है वो दो सौ उनचास से दो सौ सैंतालीस गया हुआ है। तो ये कुछ दोस्तों मोटा मोटी तौर पे आपको मैं ब्रीफ एक आइडिया दिया हूँ, जिसके बेस पे आप ये समझ पाएंगे कि इस एग्ज़ाम में जो कट ऑफ है लगभग, अब ऐसा कहना तो बहुत मुश्किल है कि ऐसे ही कट ऑफ नेक्स्ट वाले में भी 2000 जो अभी एग्ज़ाम होने वाला है उसमें भी ऐसी ही जाएगी, ऐसी नहीं जाएगी, थोड़ा कम या ज़्यादा होगा, डिपेंड करेगा कि जो क्वेश्चन का लेवल है वो टफ है या इजी है, उसके बेस पे जाएगा। और नंबर ऑफ स्टूडेंट जो इसमें अपीयर हो रहे हैं उसके बेस पे फाइटिंग ज़्यादा होती है तो उसके बेस पे भी थोड़ा कट ऑफ जो है वो वेरी करता है। तो इससे सिर्फ एक आइडिया आपको लगेगा, ज़रूरी नहीं है कि बिल्कुल एग्जैक्ट यही कट ऑफ जाने वाली है फिर से, ऐसा नहीं होगा। और ये कुछ आपको ब्रीफ आइडिया, इसको देखने के बाद ब्रीफ आइडिया लगेगा कि एग्ज़ाम में पढ़ाई आपको कैसे करनी है, आपको एक अपना टारगेट जो रखना है वो कितना रखना है। तो दोस्तों ये आ, कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन था आरओ और एआरओ से संबंधित। इसका दोस्तों जो पीडीएफ है वो ExamCore आईएएस का जो टेलीग्राम चैनल है उस पर आपको मिल जाएगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। और इससे संबंधित कोई भी अगर आपको डाउट है या क्वेरीज है तो आप कमेंट बॉक्स में जाके यूट्यूब चैनल पे ExamCore आईएएस के यूट्यूब चैनल पे जाके जाके आप कमेंट करिएगा और मैं ज़रूर कोशिश करूँगा आपको उसका आंसर देने के लिए। और फिर मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो से। और इसके बारे में थोड़ा सा और मैं बता दूं दोस्तों आपको कि आ, हमारा टारगेट है कि अभी लगभग 40 दिन बचे हैं इस एग्ज़ाम को होने के लिए, तो आपको थोड़ा सा अपना जो स्पीड है या पढ़ने का जो थोड़ा सा डेडिकेशन है, नंबर ऑफ आवर्स थोड़ा बढ़ाना पड़ेगा। और हम कोशिश करेंगे कि हर दिन आपको एक टॉपिक पे या दो टॉपिक पे जो पी वाई क्यू जो पहले से आ रखे हैं, पहले एक कोई टॉपिक आपको बताएंगे और उससे संबंधित जो भी पी वाई क्यूज़ आ रखे हैं आ, उसको सॉल्व करने की या कराने की कोशिश करूंगा और उसका पीडीएफ भी मैं आपको प्रोवाइड करूंगा। और हो सकेगा अगर टाइम रहेगा तो वीक में दो बार आपका आ, एक टेस्ट भी यहाँ पे कंडक्ट कराया जाएगा, जिससे आप लोग खुद को सेल्फ इवेल्युएट कीजिएगा और अपने मार्क्स को या अपनी तैयारी को और बेहतर करने की कोशिश कीजिएगा। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।